दोस्तों, इस कहानी में हम एक ऐसे जुल्मी राजा को देखेंगे जिनकी बीवी और उनके बेटे मिलकर उनके खिलाफ जंग में उतर आते हैं, लेकिन आखिर में इसका अंजाम बहुत बुरा होता है। तो कहानी की शुरुआत में हम चीन के एक राजा के महल को देखते हैं, जहां पर सभी लोग जोरों शोरों से जश्न की तैयारी कर रहे थे, क्योंकि तीन साल बाद महाराज पिंग और उनके बेटे राजकुमार जय महल वापस लौट रहे थे। दूसरी तरफ हम महारानी को देखते हैं, जिनके पास उनका छोटा बेटा यू महारानी को लेने के लिए आता है। जब वो महारानी को जश्न में लेकर जाता है, तभी हमें पता चलता है कि महारानी की तबीयत काफी खराब है। अब महारानी अपने सबसे बड़े बेटे राजकुमार बेन के पास जाती है और उसके साथ करीब आने की कोशिश करती है, लेकिन राजकुमार बेन उन्हें रोक कर कहता है कि आप मेरी माँ हो और मैं आपके साथ ये सब कुछ नहीं कर सकता। जिसमें महारानी कहती है कि मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ और ये सब कुछ कहकर महारानी वहाँ से चली जाती है। बाहर आने के बाद हकीम की बेटी चेन महारानी को दवाई देती है और कुछ ही देर में महारानी महाराज के स्वागत समारोह में आ जाती है, जहाँ पर उन्हें पता चलता है कि महाराज ने स्वागत समारोह में आने से मना कर दिया है। इधर हम महाराज को देखते हैं जो अपने बेटे जय के पास जाते हैं और जय को अपने साथ लड़ने के लिए कहते हैं। इस लड़ाई में महाराज जय को बहुत ही आसानी से हरा देते हैं और कहते हैं कि तुम्हें वही मिलेगा जो मैं चाहूंगा। इसके बाद महाराज को तैयार किया जाता है, जहां पर हकीम महाराज से कहता है कि आपके कहने के अनुसार मेरी बेटी चेन महारानी की दवाई में काली फंगस मिला रही है। जिसके बाद हकीम अपनी बेटी से कहता है कि इस काली फंगस से कुछ ही दिनों में एक इंसान पागल हो जाता है, मतलब महाराज खुद ही अपनी बीवी को पागल करना चाहते हैं। खैर, कुछ ही देर में महाराज के साथ सभी परिवार वाले मिलकर उनसे बात करते हैं, जहाँ पर हमें पता चलता है कि कुछ ही दिनों के अंदर एक महोत्सव होने वाला है। दरअसल ये परिवार साल के एक दिन अपने परिवार के रक्षा के लिए एक त्योहार मनाते हैं, जिसमें वो लोग एक बड़े से गोल्डन कलर की फूल की पूजा करते हैं। यहाँ पर चेन महाराज से कहती है कि महारानी कुछ दिनों से ठीक से दवाई नहीं ले रही है, जिसको सुनकर महारानी ये दवाई लेने से मना कर देती है, लेकिन महाराज महारानी को जबरदस्ती दवाई पीने के लिए कहते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि महाराज खुद ही अपने हाथों से महारानी के लिए दवाई बनाया करते थे। जब महारानी वहाँ पर आती है तभी महाराज महारानी से कहते हैं कि तुम्हारे अंदर खून की कमी है, जिसको सुनकर महारानी कहती है कि मैं ये दवाई पिछले दस सालों से ले रही हूँ, लेकिन इसका मुझ पर कोई भी असर नहीं हो रहा है। जिसके बाद महाराज फिर से महारानी को जबरदस्ती वो दवाई पिलाते हैं। कुछ देर बाद महाराज से मिलने के लिए राजकुमार बेन आते हैं, जहाँ पर महाराज बेन से कहते हैं कि मैं इस राजगद्दी को जय के हाथ में सौंप रहा हूँ, तो अगर तुम्हें कोई इससे ऐतराज है तो तुम मुझे बता सकते हो। जिसमें बेन कहता है कि मैं इस गद्दी के काबिल नहीं हूँ और मैं आपके फैसले का सम्मान करता हूँ, जिसको कहकर वो वहाँ से चला जाता है। वहाँ से निकलकर वो हकीम की बेटी चेन के पास जाता है और हमें पता चलता है कि वो दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं। यहाँ पर वो दोनों जब एक दूसरे के साथ बात कर रहे थे तभी वहाँ पर महारानी आकर उन दोनों को पकड़ लेती है। अब महारानी हकीम की बेटी चेन को इसका गुनहगार मानकर उसे अपने सेना को बीस कोड़े मारने के लिए कहती है, पर तभी वहाँ पर राजकुमार बेन अपने माँ से कहकर किसी तरीके से चेन को बचा लेता है। यहाँ पर महारानी कहती है कि मुझे तुम दोनों से कोई भी मतलब नहीं है, लेकिन त्योहार आने तक कोई भी गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। कुछ देर बाद महारानी के पास उनकी गुप्तचर थी आती है और यहाँ पर हम एक बात को नोटिस करते हैं कि महारानी हमेशा एक कपड़े में golden flower बनाती रहती थी। उनकी गुप्तचर उन्हें बताती है कि आपकी दवाई में काली फंगस मिलाई जा रही है, जो कि एक स्वस्थ इंसान को पागल कर सकता है।
अब ये कहकर थी वहाँ से जाने लगती है, पर तभी वहाँ पर महाराज अपने सेना के साथ वहाँ पर पहुँच जाते हैं और थी को पकड़ लेते हैं। दुपट्टा उठने पर महाराज को पता चलता है कि ये गुप्तचर और कोई नहीं बल्कि महाराज की पहली पत्नी यानी बेन की माँ थी है, जिसको देखकर महाराज कहते हैं कि मुझे लगा कि तुम अभी तक मर चुकी होगी। यहाँ पर हमें पता चलता है कि थी राजमहल के हकीम के साथ भाग गई थी और महाराज भी कोई दूध का धुला नहीं है और उन्होंने इस राज्य के महाराज को मारकर उनकी बेटी से शादी कर ली और खुद ही राज सिंहासन पर बैठ गए। यहाँ पर थी कहती है कि मैं यहाँ पर सिर्फ अपने बेटे बेन को देखने के लिए आई थी और अब मैं यहाँ से चली जाऊंगी। खैर इसके बाद एक दिन महारानी जय को अपने पास बुलाती है और उसे अपनी दवाई के बारे में बताती है। वो कहती है कि मैं अनजान होकर हर रोज जहर पी रही हूँ, जिसको सुनकर जय को काफी बुरा लगता है। महारानी ये भी कहती है कि मैं ये सब कुछ बहुत सालों से झेल रही हूँ और अब मैं झांसी की रानी की तरह लड़ूंगी, जिसमें जय कहता है कि मैं अपने पिता के खिलाफ नहीं जा सकता, इसीलिए महारानी अकेले ही महाराज के साथ लड़ने के लिए तैयार हो जाती है। अब अगले दिन महारानी बेन को अपने पास बुलाती है और उसे गोल्डन फूल से बना हुआ सूट देती है, लेकिन बेन उसे लेने से मना कर देता है। ये बात सुनकर महारानी उसके साथ जबरदस्ती करने लगती है और उससे कहती है कि ये सूट तुम्हें त्योहार वाले दिन पहनना होगा, जिसके बाद बेन उस सूट को फाड़ने की कोशिश करता है, लेकिन महारानी उसे किसी तरीके से रोक लेती है। इसी बीच वो दोनों एक दूसरे के करीब आने लगे थे, लेकिन बेन वहाँ से उठकर चला जाता है। दूसरी तरफ ये सब कुछ बाहर खड़ा हुआ यू भी देख रहा था। रात में बेन चेन से मिलने के लिए जाता है, जहाँ पर वो दोनों जब बात कर रहे थे तभी वहाँ पर थी आ जाती है और वो उन दोनों को एक साथ देखकर बहुत गुस्सा होती है, क्योंकि बेन और चेन दोनों ही थी के ही बच्चे थे। थी गुस्से से बेन को वहाँ से जाने के लिए कहती है और बेन वहाँ से चला जाता है। थी चेन से कहती है कि आज के बाद से तुम राजकुमार बेन के साथ कभी नहीं मिलोगी, जिसको सुनकर चेन भी वहाँ से चली जाती है। कुछ देर बाद थी जब हकीम के पास बैठी हुई थी तभी महाराज के आदमी उन दोनों के ऊपर हमला कर देते हैं। अब थी किसी तरीके से हकीम के साथ घोड़े पर बैठकर वहाँ से निकल जाती है, लेकिन रास्ते में महाराज के आदमी हकीम को मार देते हैं, पर थी किसी तरीके से वहाँ से भाग जाती है। इधर बेन महारानी के पास आता है और उनसे पूछता है कि आप महाराज के ऊपर कब हमला करने वाली हो, जिसमें महारानी कहती है कि त्योहार के दिन, जिसको सुनकर बेन बहुत गुस्सा होता है और कहता है कि मैं अपने पिता को मरते हुए नहीं देख सकता, और ये कहकर वो खुद ही एक चाकू से खुद पर वार कर लेता है, पर जख्म गहरा ना होने की वजह से वो किसी तरीके से बच जाता है। महारानी उससे कहती है कि मुझे ये सब कुछ करना ही होगा क्योंकि ये सब कुछ हमारे लिए बहुत जरूरी है। दूसरी तरफ हम यू को देखते हैं जो कि उन दोनों को बात करते हुए सुन रहा था। खैर कुछ देर बाद बेन के पास महाराज आते हैं और उससे कहते हैं कि मुझे तुम्हारे और जिन के रिश्ते के बारे में सब पता चल गया है और इसमें तुम्हारी कोई भी गलती नहीं है। अगले सीन में हम देखते हैं कि त्योहार का दिन आ गया था और महाराज अपने सभी राजकुमार के साथ महल में खड़े हो गए थे, लेकिन काफी देर बीत जाने के बाद भी महारानी वहाँ पर नहीं आती। दरअसल महारानी की तबीयत काफी खराब हो रही थी, पर फिर भी वो अपने बालों में एक गोल्डन कलर का फूल लगाकर महाराज के पास आती है। दूसरी तरफ हम चेन को देखते हैं जो महल आती है, लेकिन तभी महाराज की सेना उसके ऊपर हमला कर देते हैं। वो लोग चेन को मारने ही वाले थे कि तभी वहाँ पर थी आकर उसे बचा लेती है, पर सेना काफी तादाद में थे, इसलिए थी और चेन पकड़ी जाती है और उन्हें महाराज के पास लाया जाता है। यहाँ पर थी महाराज से पूछती है कि आपने हमें मारने की कोशिश क्यों की, जिसमें महाराज कहते हैं कि जेन राजकुमार बेन से प्यार करती है, इसलिए मैंने उसे मारने की सजा दिया है। तभी महारानी सभी के सामने कहती है कि थी और कोई नहीं बल्कि बेन की माँ है, यानी बेन और जेन सगे भाई बहन है। चेन जब ये बात सुनती है तभी वो अपने और बेन के रिश्ते के बारे में सोचकर चिल्लाते हुए वहाँ से भागने लगती है।
थी भी उसके पीछे पीछे जाती है, लेकिन बाहर पहुँचते ही राजा के सेना उन दोनों को जान से मार डालते हैं। इसी बीच महारानी के सेना भी वहाँ पर आकर महाराज के सेना के ऊपर हमला कर देते हैं। इधर महल के अंदर हम महाराज और महारानी को देखते हैं, जिनके सामने अचानक यू बेन के पीछे आकर उसे एक तलवार से जान से मार डालता है, जिसके बाद वो गुस्से से कहता है कि मुझे बेन और महारानी के नाजायज रिश्ते के बारे में पता चल गया था और अब मैं इस राज सिंहासन पर बैठना चाहता हूँ। दरअसल यू ने अपने ही पिता के खिलाफ साजिश रची थी, क्योंकि महाराज जय को राजा बनाना चाहते थे, पर यू महाराज के सिंहासन पर बैठना चाहता था। यहाँ पर यू महाराज के साथ लड़ने लगता है, लेकिन वो इस खेल में काफी नया था, इसलिए वो महाराज के सामने हार जाता है और महाराज उसे जान से मार डालते हैं। अब महाराज के दोनों बेटे मर चुके थे, लेकिन महाराज को इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो दोनों ही महाराज के लिए गद्दार थे। दूसरी तरफ महारानी की सेना महाराज के सेना के साथ लड़ रहे थे, जिसमें जय भी मौजूद था। इस लड़ाई में महाराज की सेना महारानी की सेना को बहुत बुरी तरीके से मार डालते हैं, क्योंकि वो लोग तादाद में काफी ज्यादा थे। जय अभी भी जिंदा था और वो हार मानना नहीं चाहता था। दूसरी तरफ ये सब कुछ महारानी एक जगह पर खड़े होकर देख रही थी। तभी वहाँ पर महाराज महारानी के पास आकर कहते हैं कि तुम्हारी वजह से मेरे दोनों बेटे ही मारे गए। अब क्योंकि महारानी हार चुकी थी, इसलिए महाराज महारानी के पास से उस golden flower को छीन लेते हैं। इसके कुछ ही देर बाद जय को महाराज के सामने लाया जाता है, जहाँ पर महाराज जय से कहते हैं कि मैं तुम्हें युवराज बनाने वाला था, तो फिर तुमने किस लिए मेरे खिलाफ बगावत की। जिसमें जय कहता है कि ये सब कुछ मैंने राजगद्दी के लिए नहीं बल्कि मेरी माँ के लिए किया। दूसरी तरफ राजा की सारी प्रजा महोत्सव करने लगती है, क्योंकि आज महोत्सव का दिन था। राजा जय से कहते हैं कि मैं तुम्हारी और तुम्हारी माँ की जान बख्श सकता हूँ, लेकिन तुम्हें तुम्हारी माँ को हर रोज वो दवाई पिलानी होगी। जिसको सुनने के बाद जय अपने माँ के पास जाता है और अपने माँ से माफी मांगकर वो खुद ही एक तलवार से अपने गले को काट लेता है, जिससे वो अपने माँ बाप के सामने ही मारा जाता है। इधर उसके मौत से उसके पिता को कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा था, क्योंकि जय ने भी उसके पिता के खिलाफ बगावत किया था। लेकिन महारानी काफी दुखी हो गई थी और गुस्से में वो उस दवाई के प्लेट को ऊपर उछालती है और वो दवाई सीधा जाकर गोल्डन फूल के निशाने पर जाकर गिरता है और वो फूल जल जाता है। अब ये देखकर हम समझ जाते हैं कि इस त्योहार में उस गोल्डन फूल का मतलब अपने परिवार को एक साथ बांध कर रखना था, लेकिन अब ये परिवार टूट कर बिखर चुका था और इसी के साथ ही इस मूवी की कहानी खत्म हो जाती।